हेलो फ्रेंड्स, अब तक हमने दिए गए एंगल्स की टी रेशोज़ और उन पे बेस्ड सम्स निकाले थे। आज हम सीखेंगे टी रेशोज़ लेकिन एंगल्स की नहीं बल्कि उनके कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स की। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होते हैं, आइए देखते हैं। दो एंगल जिनका सम 90 डिग्री हो और ये दोनों न्यून कोण होंगे, तो ऐसे दो कोणों को हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल या फिर पूरक कोण कहते हैं। हमने एक राइट एंगल triangle ABC लिया, इसमें कोण बी तो 90 डिग्री है ही और कोण ए और कोण सी का जोड़ भी होना चाहिए 90 डिग्री, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर कोण ए और कोण सी को जमा पर करने पर मिलता है 90 डिग्री। इट मीन्स कोण ए और कोण सी एक दूसरे के पूरक कोण हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हैं। हमने पिछले वीडियोस में किसी भी समकोण त्रिकोण ए बी सी में कोण ए की छः की छः टी रेशोज कैलकुलेट करने के ढंग सीखे थे और आज हम ए के पूरक कोण मीन्स कोण सी की टी रेशोज निकालने की कोशिश करेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की टी रेशोज निकालेंगे। क्योंकि ए और सी कोण का जोड़ 90 डिग्री है तो यहाँ से हम लिख सकते हैं angle C is equal to 90 degree minus angle A. अब जबकि हमारे पास कोण C is equal to 90 degree minus कोण ए पता चल गया है, अब हम कोण सी की छः की छः टी रेशोज बनाने की कोशिश करते हैं। जब हमारे पास एंगल ए न्यून कोण था तो उसकी टी रेशोज हमने निकाली थी कुछ इस तरह से, sine A is equal to B C लंब बटा ए सी कर्ण। उसी तरह cos A is equal to A B आधार है कोण ए के हिसाब से बटा ए सी कर्ण, और tan A is equal to B C लंब बटा ए बी आधार। Similarly cosec A, secant A और कॉट ए की T ratios sine A, cos A और टेन ए की टी रेशोज को रिवर्स करने पर, उल्टा करने पर हमें प्राप्त हो गई थी। तो अगर हमें सीधा न्यून कोण ए दिया था तो हमने टी रेशोज़ निकाल ली थी, लेकिन इस वक्त हमारे पास है टी रेशोज़ निकालनी कोण सी की। तो कोण सी है हमारे पास 90 डिग्री माइनस कोण ए, और अगर हम triangle के हिसाब से देखें तो कोण सी के सामने वाली साइड मीन्स लंब है ए बी, और जिस साइड पे कोण बना है सी वो साइड है आधार बी सी, और उसका कर्ण बन जाएगा साइड ए सी। तो अब हमें एंगल सी की टी रेशोज़ निकालने के लिए आधार, लंब और कर्ण तीनों चीज़ें उपलब्ध हैं, और हम लिखते हैं कोण सी की टी रेशोज़ या फिर कोण 90 डिग्री माइनस ए जो कि सी ही तो है उसकी टी रेशोज़। तो ये बनती हैं साइन 90 degree minus A is equal to A B बटा ए सी लंब बटा कर्ण, cos 90 degree minus A is equal to B C बटा ए सी मीन्स आधार बटा कर्ण, और उसी तरह टेन 90 डिग्री माइनस ए हो जाएगा लंब बटा आधार ए बी बटा बी सी। यहाँ पर 90 माइनस ए सी एंगल है। सिमिलरली इन तीनों टी रेशोज़ को उल्टा करने पर हमें मिल जाएंगी cosecant C degree, secant C degree और कॉट सी डिग्री की वैल्यूज़। मीन्स कोसिकेंट सी या फिर कोसिकेंट 90 डिग्री माइनस ए होगा ए सी बटा A B. Similarly secant C या फिर सीकेंट 90 माइनस ए होगा ए सी बटा बी सी, और cot 90 degree minus A will be B C बटा ए बी। साथियों, यहाँ से हम थोड़ा पीछे चलते हैं और एक रिलेशनशिप बनता हुआ देख रहे हैं। देखिए, साइन 90 डिग्री माइनस ए था हमारे पास ए बी बटा ए सी, और यही वैल्यू तो थी कॉस ए की भी। सिमिलरली कॉस 90 डिग्री माइनस ए जो कि हमारे पास था बी सी बटा ए सी, वो सेम वैल्यू है साइन ए की। इसी तरह टेन 90 डिग्री माइनस ए बनता है ए बी बटा B C is equal to cot A, और cot 90 degree minus A is equal to B C बटा A B is tan A. उसी तरह सीकेंट 90 degree minus A is equal to A C बटा B C is equal to cosec A and cosec 90 degree minus A is equal to A C बटा A B is equal to secant A.
इन शॉर्ट साथियों, sine 90 minus A cos A होता है, cos 90 minus A sine A होता है। Tan 90 minus A cot A बनेगा, cot 90 minus A tan A बनेगा। और finally secant 90 minus A cosec A होता है, cosec 90 minus A secant A होता है। यहाँ याद रखना कि 90 माइनस ए सी एंगल था और ए और सी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हैं, पूरक कोण हैं। तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स को हम 90 डिग्री माइनस ए के रूप में लिखकर सम को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इस पेज का स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें, आपको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के सम्स करने में सहायता मिलेगी। एक बार फिर रिवीजन के लिए साइन का कॉम्प्लीमेंट्री कॉस, कॉस का कॉम्प्लीमेंट्री साइन, टेन का कॉम्प्लीमेंट्री कॉट, कॉट का कॉम्प्लीमेंट्री टेन और सीकेंट एंगल का कॉम्प्लीमेंट्री कोसेक और कोसेक एंगल का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है सीकेंट। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करें ताकि वो भी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के बारे में जान लें। अगले वीडियो में हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल पे बेस्ड कुछ सम्स निकालने की कोशिश करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहें। आज के लिए बस इतना ही। Take care, work hard, bye bye.